यह थी कि अब वो बुराडी में किसान इखट्टे हो यह जंतर मंतर पर रामनीला मैदान में वो बात अलेधा है मैं तो यह नहीं समझ पा रहा आज दुपहर से मैं इस पर मंधन कर रहा इतिहास के पन्ने अपने मस्तिष्क में पलट रहा था कि ऐसा बच्पना कभी हुआ क्या अरे जब पर्मीशन देनी ही थी तो परसों क्यों नहीं दे दी यह जंजट कर आया क्यों को रोना में यह आफ़त क्यों की किसान के साथ जूज़ा जाजी क्यों हुई करोणों रोपया खर्च हो गया कई बास लगाए के बल्ली लगाई कई गाटन लाके पटके कहीं कुछ किया कहीं कुछ किया है हजारों की संख्या में फोर्स का मुव्मिंट करा दिया जब पता था कि किसान दिल्ली तक आना चाहता इसमें कोई गलत बात नहीं कोई अनितिक बात नहीं कोई संगर्ष की स्थिति नहीं दिल्ली किसान की किसान दिल्ली का क्या दिक्कत है मिलना चाहिए लोग चाहिए लोग तंत्र है सबको सबसे मिलना चाहिए और सत्ता में जो भी हो उसको सबसे बात करने के लिए तयार रहना चाहिए जो बात केंद्री कृष्यमंत्री ने आज शाम को कही तीसरे पहर वही बात परसों क्यों नहीं कह दे परसों कह देते जंजटली नहीं होता इतना आदमी आता भी नहीं आप रोकोगे हर क्रिया के प्रत्रिया होगी अगर 23 तारीक को ये अनॉंस्मिंट हो जाता कि जो भी किसान संगठन दिल्ली आना चाहते हैं जब आना चाहते हैं आएं पांच-छे घंटे का नोटिस दे अग्रिकल्चर मिनिस्टर उसे मिलेंगे लिख लीजिए मेरा तजुर्वा कहता है देश भर से हजार किसान आता कुल नेता ये सड़क पर लॉंग मार्च नहीं होता कौन अधिकारी है कैसे है क्या समझ है उनकी में तो इस पर हैरानूं चे हर्याणा हो चे दिल्ली हो चे पंजाब हो क्यों रोका राकी कीचे उत्रपदेश हो क्यों इतना सब को हराम मचवाया शाम को चार साड़े चार बज़े मैं देख रहा हूं कि उत्रपदेश पुलिस ने भी परिमिशन दे दी सीमाय ओपिन कर दी अरे बढ़ी बंदी क्यों की थी कि बजमजगी भी हुई कष्ट भी हुआ अपव्य भी हुआ और इन सब के ऊपर बात यह कि जो इस देश का पेट भरता है जो इस देश की थाली को भरता है उस पर कहीं लाठी चलाई कहीं ब्रंडा मारा कहीं आसुगेस छोड़ा कहीं वाटर केनन छोड़ां अला कि किसान को water cannon से कोई फरक ने पड़ता है ये भी जान लीजिए वो तो घुटनों घुटनों भर पानी में रात रात पर ख़ड़ा रहता है खेत में पानी लगाता है तो ये परमात्मेवाने उसको शक्ति दे के बेजा इस धर्ती पर इस गलत भेमी में भी मत रहिए कि किसान को नजला हो जाएगा पानी चलाने वालों पानी भेकने वालों को नजला हो सकता है पाई पकड़े ठंड लग जाए किसान को नजला नहीं होता है वो तो कुल्ला भी करता है तो ट्यूप बेल के पानी से करता है आप वहाँ खड़े हो जाओ तो बह जाओगे इतनी तेस धार होती और इतना ठंडा ह होता है कि निमोनिया हो जाएगा कि मैं हरान कि कैसा निर नहीं अटपटी बात यह मर्यादा के साथ काम हो सकता था जो मर्यादा को तोड़ने के बाद अब किया जा रहा है सब पक्षो का मान रह सकता था और एक बहस कल भी मैंने इसी मुद्दे पर चर्चा की थी एक बात मैं आज फिर उठाओंगा उसी बात को एक तो यह विशे है मेरे लिए महत्पूर केसी ना समझी क्यों और दूसरा विशे यह किसी भी सरकार में हलागे हर सरकारों में मुझे यही तरक मिला जब भी जो सरकार रहे हर नाम भाई कोई अंदोलन हुआ उसने कहा कि हमारे विपक्षी भड़का रहे हैं क्या यह साजिस कर रहे हैं मैं हमेशा कहता हूं पूरी दुनिया साजिस कर रही मान लिया साजिस को रखो किनारे मसला क्या है आप उसका समधान दे जो साजिस करने वाले अपने आप फेलो जाएंगे शाजिस करने वालों को ढूमने क्यों निकल रहे हैं कोई साजिस करें किसान की समस्या है समधान दे दीजिए बात करता या तो आप उसको समझा दीजिए या वो आपको समझा दे मालीजिए यह लफाजी ठिक नहीं कि फला को जेहां जिसकी सरकार है वो दूसरी पार्टी को बता देता है उसके कुछ हो जाए बिल्ली रस्ताकार जया के विपक्ष की शाजिश है ये कोई बात हुई ना शाजिश क्यों सफल हुई इसका मतलब अन दाता दुखी रहा होगा तब ना किसी की बात में आया और जो बात मान लीजिए मैं मान भे लूँ को एक बीच मैं किसान को एक बीच में हरणाम सिंह एक तरफ उदेवीर सिग एक तरफ ओपी सिंह है bah तो अगर ऑपी यह कहैंगे ने उदेवीर सिंह इनको समझा ले गए तो आप क्या करगए आप अपने कुछ नहीं समझा लिया है और हर्नाम सिंग आपकी बात क्यों नहीं समझें उनकी क्यों समझें कि ए इसलिए आइसे बातें नहीं करिए गूझ था मुझ्द पर रही ए किसान की समस्या क्या है उसका समधान कैसे हो मुझे लगता यह सब से बेहतर बात होगी यह ट्रोल करने से कुछ नहीं होगा मैं देख रहा हूं कुछ लोग खालिस्तान तक पहुंच गए किसी छोटी बात करते हो हिंदुस्तान को जोड़े रखने में हिंदुस्तान को जंदा रखने में जितना बड़ी कुर्वानी किसान की सेना की है उससे बड़ी कुर्वानी हमारे किसान की है कितनी छोटी बात कर रहे कुछ लोग बता रहे खालि उती ट्रेंग